हर फिल्म के पीछे तो एक कहानी होती ही है। वीडियो में उसी के बारे में बताने वाले हैं कि आखिर अनुराग में ऐसी कौन सी सरादे दी जिस पर प्रड्यूसर को इतना गुस्सा आ गया लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल एनन बॉलिवुड को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जली से कर लें इसके साथ ही आपको यहां दिख रहे घंटी भी बजानी है ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपको तुरण नोटिफिकेशन मिल जाए दरसल इस कहानी के शुरवात हुई साथ फिल्म सेतू की रिलीस के साथ जो परदे पर काफी अच्छा प्रदर्शन कर रही थी ऐसे में अनुराग कर्शिप को थमाया तब तक एक्टर संजय कपूर राधी का किरदार निभाने वाले थे हाला कि फिल्म पर काम न हो पाने की वज़र से बोनी कपूर ने राम गोपाल वर्मा से राइट्स उन्हीं देने के लिए कहा वो भी मान गये और फिल्म के राइट्स बोनी जहां realistic कहानियों पर फिल्में बनाते हैं वहीं सल्मान अपनी शर्टों पर फिल्में करते हैं ऐसे में जब अनुराग को फिल्म तेरे नाम की कमान दी गई तो उन्हों ने इस पर काफी विचार किया कि सल्मान को यहां बिलकुल small town लड़की की तरह दिखाना है जिबकि सल् एसे में उन्होंने मीटिंग के दोरान थोड़ा हिचकते हुए सलमान को अपने सीने पर बाल उगाने की सला दी ये बात सुनने पर मीटिंग में मौजूद किसी भी सदस्य ने कुछ नहीं कहा और वहां से उठकर चले गए लेकिन फिर प्रड्यूसर ने अगले दिन फोन करके उन्हें बुलाया अनुराग जैसे ही प्रड्यूसर के पास पहुँचे उन्होंने काच का ग्लास उठाया और दीवार पर दे मारा इतना ही नहीं प्रड्यूसर उन पर चिलाने भी लगे और कहा तुस सल्मान को बालुकानी के लिए बोलेगा यही वज़र ही कि फिर अनुराग को इस फिल्म से हटा दिया गया और सतीश कौशिक ने इसे डारेक किया इस बास का खुलासा खुद अनुराग कश्यपनिक इंटर्व्यू के दौरान किया था तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा और आप कौन से टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें